इस पौधे की मात्र दो से तीन पत्तियां या इसका फल अगर आप खा लेते हैं तो आपके शरीर को बेहद लाभ मिलते हैं। और यकीन मानिए इसके लिए आपको एक भी रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत आसानी से पौधा आपको सड़क के किनारे खड़ा हुआ मिल जाएगा, बस ज़रूरत है आपको इसकी पहचान करने की। ये लीवर के इन्फेक्शन को ठीक करता है, किडनी के इन्फेक्शन को ठीक करता है, आंतों की सफाई करने में मदद करता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, जोड़ों के दर्द को दूर करता है, स्किन डिसीज से आपको बचाता है, खून की सफाई करता है और भी बहुत सारे इसके लाभ हैं। तो चलिए जानते हैं कौन सा है ऐसा पौधा जो कि इतना फायदेमंद है और यकीन मानिए इसके लिए एक भी रुपया आपका खर्च नहीं होगा। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड Dietitian और एक नेचुरोपैथ। आज मैं बात कर रही हूँ मकोई के पौधे के बारे में। इसके बारे में हो सकता है आपने सुना हो, लेकिन संपूर्ण जानकारी ना होने की वजह से बहुत ही कम लोग इसका इस्तेमाल कर पाते हैं। सबसे पहले आप ये देख लें कि इसका पौधा दिखने में कैसा होता है। यहाँ स्क्रीन पर मैंने आपको इसका पौधा दिखा दिया है, जिससे आप आसानी से इसकी पहचान कर सकें। कुछ कुछ इसके पत्ते जो हैं वो मिर्ची के पेड़ जैसे होते हैं, हालांकि इससे थोड़े से अलग होते हैं, लेकिन कहा जा सकता है कि मिर्ची के पेड़ के जैसे ही होते हैं। इस पर लगने वाले जो फल होते हैं वो बैंगनी रंग के होते हैं या लाल छोटे-छोटे टमाटर के जैसे होते हैं, और जब ये कच्चे होते हैं तो हरे रंग के होते हैं। इनका इस्तेमाल हम बचपन में बहुत करते थे। यूं ही शौक में जब आसपास में कई बार ऐसा होता है ना, हम तो गांव से बिलोंग करते हैं, तो गांव में छोटे-छोटे ऐसे फल होते हैं जिससे बेरी वाले बेर होते हैं या फिर इस तरह की कुछ चीज़ें होती थी जिनको हम फल के रूप में खाते थे। तो उनमें से ही घड़े हमारे यहाँ बोले जाते हैं, जिसको जो है रस भरी भी बोला जाता है, उनको हम लोग खाते थे। उनके बेनिफिट्स नहीं पता थे, लेकिन वो बहुत बेनिफिशियल होते हैं। उसके बारे में भी जानकारी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। साथ में मकोई होती थी जो कि हम बहुत खाते थे और ये हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती थी, लेकिन उस समय हम फ़ायदा नहीं इसके टेस्ट को देखकर खाते थे। इसका टेस्ट जो होता है वो कुछ कुछ ऐसा जैसे खट्टा आप कोई चीज़ खा रहे हैं, कुछ कुछ वैसा होता है। हालांकि अच्छे से पकी हुई हो तो खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। तो मकोई जो होती है, इस फल को अगर आप एक मुट्ठी खा लेते हैं और हफ्ते में एक या दो बार ही खा लेते हैं तो इससे आपके शरीर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पोषक तत्वों की कमी है वो बहुत आसानी से पूरी हो जाती है। सबसे पहला फ़ायदा डायबिटीज़ के रोगियों के लिए है। अगर आपको ऐसा कोई फल चाहिए जो कि आपके डायबिटीज़ को कंट्रोल करे, इंसुलिन को बॉडी में बनाने में मदद करे, पेनक्रियाज को एक्टिवेट करे, तो ऐसे में मकोई का सेवन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है। मकोई का पौधा सड़क के किनारे किसी खाली प्लॉट में बहुत आसानी से आपको देखने के लिए मिल जाता है। कई बार तो यूं भी गमले में उगाता है और बहुत आसानी से बहुत कम केयर के साथ हो जाता है। और इसका रस भी मार्केट में इजीली अवेलेबल है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर आपके आसपास इसका पौधा है तो आप डायरेक्टली इसके पौधे का ही इस्तेमाल करें। मार्केट में जितने भी रस मिलते हैं वो कई बार उतनी शुद्धता से नहीं बनाए जाते हैं जितने फ़ायदे हमें उसके मिलने चाहिए तो उतने नहीं मिल पाते हैं। तो इसलिए मकोई के पौधे का अगर आप इसके पंचांग का इस्तेमाल करते हैं तो भी बेनिफिट देता है आपको।
इसके फल को लेते हैं तो भी बेनिफिट्स देता है। इसका जो फल होता है उसमें heptoprotective तत्व पाए जाते हैं जो कि लीवर को मजबूती देने का काम करते हैं। तो अगर आपको लीवर में इन्फेक्शन, सूजन, दर्द या किसी तरह की समस्या है तो ऐसे में मकोए का सेवन करना आपके शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद रहता है। अगर आपको किडनी से रिलेटेड कोई समस्या है, किडनी में पथरी की दिक्कत है, किडनी में सूजन है, इन्फेक्शन है, तो उसके लिए भी मकोए का सेवन करना फायदेमंद रहता है। ये किडनी को मजबूती करने का काम करती है। जब आप मकोए का सेवन करते हैं तो ये आपकी यूरिन की मात्रा को बढ़ा देती है, जिससे किडनी डिटॉक्स बहुत आसानी से हो जाती है। इसके अलावा यूरिन में इन्फेक्शन, दर्द या जलन की समस्या है तो उसमें भी आपको लाभ मिलता है। लंबे समय तक मकोए का रस लेने से आपके पथरी की समस्या भी जड़ से खत्म हो जाती है। जिन लोगों को भी पीलिए की समस्या है उन्हें इसके पंचांग का काढ़ा बनाकर लेना चाहिए। इसके पंचांग का काढ़ा बनाने के लिए इसकी जड़, मूल, तना, फूल, पत्तियां सब लेनी है आपने, लेकिन इसके फल कच्चा इस्तेमाल नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। कच्चा फल इसका बिल्कुल भी खाने योग्य नहीं होता है, तो आपने सिर्फ पत्तियां, तना और जड़ का इस्तेमाल करना है इसकी। और अगर फूल हैं तो एक या दो फूल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आपने इसको जो है मात्र तीन या चार ग्राम की मात्रा में लेना है इसके पंचांग को, और आधा लीटर पानी के साथ पका लेना है। जब ये पानी पकते पकते 50 एम एल रह जाए तो इसे छान करके अगर आप लेते हैं तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। अगर जोड़ों में दर्द की दिक्कत है तो इसमें आप थोड़ी मात्रा में सोंठ का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, ये उसके लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। हालांकि इसकी जड़ का काढ़ा बना करके लेने से गठिया के रोग में आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। इसका काढ़ा बना करके लेने से आपके फेफड़ों का इन्फेक्शन ठीक होता है, गले का इन्फेक्शन ठीक होता है, पुरानी खांसी की समस्या दूर होती है, हड्डियों का बुखार ठीक होता है। इसके अलावा शरीर में खून की कमी पूरी होती है, खून साफ होता है, आंखों की रोशनी बढ़ती है। बवासीर की दिक्कत अगर आपको है तो उसमें भी आपको काफ़ी लाभ मिलता है। स्किन पर ग्लो आता है, बाल झड़ने बंद हो जाते हैं अगर आप इसका सेवन करते हैं। इसके जो पत्ते होते हैं इन्हें पीस करके अगर आप जो है इसका लेप बना करके उस जगह पर लगाते हैं जहां आपको दांत, खाज, खुजली की दिक्कत है तो ये समस्या मात्र तीन दिन में जड़ से खत्म हो जाती है और आपको बहुत लाभ मिलते हैं। अगर आपको अनिद्रा की समस्या है तो ऐसे में भी इसके पंचांग का काढ़ा बना करके लेने से आपकी अनिद्रा की समस्या दूर होती है, स्ट्रेस लेवल कम होता है और पहले से बेहतर नींद आपको आती है। अगर इसके फल का रस या फल आप ले रहे हैं तो फल आप एक मुट्ठी ले सकते हैं, यानी कि मकोए को, और इसका रस ले रहे हैं तो पाँच से दस एम एल की मात्रा में लिया जा सकता है। अगर इसके फल के चूर्ण की बात करें तो एक से दो ग्राम की मात्रा में आप उसको ले सकते हैं, ये बहुत आसानी से आपको मार्केट में मिल जाता है। अगर इसका काढ़ा ले रहे हैं तो पंद्रह से तीस एम एल की मात्रा में इसके काढ़े का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर हम इसके उपयोगी भाग की बात करें तो इसके फूल का, इसके तने का, इसकी पत्तियों का, इसके जड़ का और इसके फल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं आसानी से। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखें कि इसका जो फल है अगर वो हरे रंग का है, कच्चा है, तो उसको आपने नहीं खाना है। जब वो अच्छे से पक जाए, चाहे वो लाल रंग का हो, बैंगनी रंग का हो, तभी आपने इसका इस्तेमाल करना है। यहाँ तक कि जो मकोई होती है इसके पत्तों की भाजी या साग बना करके भी आप खा सकते हैं, उससे भी आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं।
तो अगर आज की ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और सभी के साथ शेयर करें। पर अगर कोई गंभीर समस्या है तो पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.